Sericulture, रेशम कीट पालन। व्यापारिक दृष्टि से रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीटों का पालन रेशम कीट पालन या sericulture कहलाता है। या यूँ कहें कि व्यापारिक स्तर पर रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीट का पालन किया जाता है, इनको इनका पालन किया जाता है। इसी चीज़, इस पालन को हम क्या बोलते हैं, रेशम कीट पालन या sericulture कहते हैं। रेशम कीट के बारे में अगर रेशम कीट के इतिहास की बात करें तो सर्वप्रथम इसको चीन के अंदर धागों के रूप में सिल्क की इसकी खोज की गई थी। चीन के लोग हैं सिल्क द्वारा कपड़े बनाने की विधि के बारे में बहुत पहले से ही जानते थे, लेकिन यहाँ कपड़े बनाने की जो तकनीकी थी चीन प्रशासकों के द्वारा गुप्त रखी गई थी, जिसे अपने देश से बाहर ले जाने पर इस पर पाबंदी थी पूर्ण रूप से। लेकिन सन हम बात करें five hundred fifty five A D के अंदर दो पादरियों के द्वारा जासूसी कर इस कला को अपने देश यूरोप के अंदर पहुंचाया गया। इस प्रकार से ये जो रेशम कीट पालन या रेशम बनाने की जो कला थी ये चीन से यूरोप तक पहुँची और जहाँ से होते हुए पूरे मेडिटेरियन क्षेत्रों, एशियाई के समस्त देशों में फैल गई। आज चीन, Japan, Korea, Bharat, Pakistan, Bangladesh, Italy, France इत्यादि में यह महत्वपूर्ण उद्योग के रूप में फैल चुका है। रेशम कीट है, इसकी कई प्रकार की प्रजातियाँ पाई जाती हैं, यूनिवोले वोलेटाइन, बाईवोलेटाइन, मल्टीवोलेटाइन। रेशम कीट की वह प्रजाति जिसके द्वारा एक वर्ष में एक ही फसल प्राप्त की प्राप्त होती है उसे यूनिवोलेटाइन कहते हैं, जबकि ऐसी प्रजाति जिसके द्वारा एक वर्ष में दो फसलें प्राप्त होती हैं उन्हें बाईवोलेटाइन कहा जाता है। और अगर एक वर्ष में अनेक बार फसलें प्राप्त की जाती हैं तो ऐसी प्रजाति को मल्टी वोलेटाइन कहा जाता है, जो कि बोम्बैक्स मोराई है। रेशम कीट पालन को समझने से पहले हमें रेशम कीट जो सिल्क वॉर्म है उसके बारे में जानना अत्यंत आवश्यक है। तो हम देख लेते हैं इसका सबसे पहले classification. Classification of silk worm. इसके फाइलम की बात करें, फाइलम होता है Arthropoda, class Insecta, order Lepidoptera, family Bombycidae, genus Bombyx और स्पीसीज मोराई।
भारतवर्ष में जो रेशम कीट पालन की हम बात करते हैं तो भारतवर्ष में इससे संबंधित दो फैमिली हैं, एक है बोम्बिसिडी और दूसरी है सेटर्निडी। बोम्बिसिडी के अंदर जो मुख्य जो वॉर्म है वो सिल्क वॉर्म होता है और मुख्य जो सिल्क वॉर्म होता है वो है बोम्बेक्सी मोराई और यह शहतूत के पत्तों जो मलबरी है इसके पत्तों पर पाया जाता है, इसे मलबरी सिल्क मोथ भी कहते हैं। इसके द्वारा बनाया हुआ सिल्क या रेशम है श्वेत या पीले रंग का होता है। दूसरा कुल है सेटर्निडी, जिसके अंदर हम देखेंगे बहुत सारी प्रजातियां हैं। सेटर्निडी के अंदर सबसे पहले हम देखते हैं टसर सिल्क वॉर्म, जो कि एंथेरिया पेफिया है, टसर सिल्क मोथ भी बोलते हैं। ये भारत, चीन व श्रीलंका के अंदर पाया जाता है। ये एक वाइल्ड स्पीसीज है। इसके लार्वा है बेर, साल, गूलर वे ओक की पत्तियों पर रहते हैं या इन पत्तियों को खाते हैं। इसका कोकोन है ये काफ़ी बड़े आकार का होता है, भूरा पीले रंग का होता है। ये लगभग मुर्गी का जो एग है उसके आकार का होता है। इस मोथ का पालन आसान नहीं होता। इसके कोकोन है ये जंगलों से ही किए जाते हैं, एकत्रित किए जाते हैं और जिनसे कि क्या प्राप्त किया जाता है, टसर सिल्क प्राप्त किया जाता है। और इस टसर सिल्क का उद्योग अधिक विकसित नहीं है। सेकंड हम बात करें मूंगा silk worm. मूंगा सिल्क वॉर्म है एंथेरिया आसमेंसिस है, इसको हम मूंगा सिल्क वॉर्म भी कहते हैं। यह आसाम में पाया जाता है और इसके अलावा बिहार, पश्चिम बंगाल व उड़ीसा में भी पाया जाता है। यह सेमी डोमेस्टिकेटेड इंसेक्ट है और इससे प्राप्त जो रेशम है वो मूंगा सिल्क कहलाता है। नेक्स्ट है एरी silk worm. Eri silk worm है ये फ्लोसामिया रिसिनी भी इसे कहते हैं और यह पूर्वी एशिया के अंदर पाया जाता है। इसका लार्वा कैस्टर की पत्तियां खाता है और इससे प्राप्त रेशम ईंट के समान लाल रंग का होता है। इसके कोकून से जो धागा है ये टुकड़ों के रूप में साफ कर लिया जाता है और इससे प्राप्त रेशम सिल्क कहते हैं। इसके धागे काफ़ी मजबूत होते हैं, इनमें चमक कम पाई जाती है। इस मोथ को पाला जा सकता है और इसका जीवन चक्र है हमारे सिल्क वॉर्म जो कि बॉम्बे बॉम्बे उसके समान ही होता है। इसमें सिल्क प्राप्ति व इसके पालन को क्या कहा जाता है, एरिकल्चर कहते हैं। राजस्थान के बीकानेर जिले में इस उद्योग को विकसित करने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं।
इसके अलावा अन्य और प्रजातियाँ भी पाई जाती हैं, जैसे ओक रेशम moth, oak silk moth, Antheraea pernyi. यह चीन व जापान के अंदर पाई जाती है। यह भी डोमेस्टिकेटेड इंसेक्ट है और इससे अच्छी प्रकृति का सिल्क प्राप्त होता है। इसके अलावा देवमूंगा सिल्क मोथ, थायोपेलिया रिलीजियोसिस भी इसे कहते हैं और ये उत्तर प्रदेश और हिमालय के जो तराई क्षेत्र हैं वहाँ पे ये पाया जाता है। इस प्राप्त धागा मजबूत होता है, खुरदरा होता है। इससे मछली पकड़ने का जाल बनाए जाते हैं। नेक्स्ट हम ये देख सकते हैं, ये जो बॉम्बिक्स मोराई है, बॉम्बिक्स मोराई जो इंसेक्ट है उसका डायग्राम दिया हुआ है। और ये व्यस्क जो मोथ है इसके शरीर की लंबाई लगभग चार से पाँच सेंटीमीटर ये लंबा होता है, गंदले सफ़ेद रंग का होता है। इसके शरीर पर क्यूटिकुलर हेयर पाए जाते हैं, क्यूटिकुलर हेयर से इसका बॉडी ढकी हुई रहती है। इसके अगर बॉडी को बात करें तो ये तीन भागों में बांट सकते हैं, हेड है, थोरैक्स और एब्डोमेन। इसके जो हेड भाग है इसके ऊपर हम देखेंगे कि हेड के ऊपर एक जोड़ी क्या पाए जाते हैं, एंटीना पाए जाते हैं और इसे ये एंटीना है ये पीछे की होते हैं, इनके ऊपर छोटे-छोटे रोम पाए जाते हैं। इसके मुखांग में एक प्रोवाइसिस पाया जाता है, ये चूसने हेतु अनुकूलित होता है। जो इसका एब थोरैक्स जो पार्ट है, इस थोरैक्स पार्ट पे हम देखेंगे कि एक जोड़ी क्या पाए जाते हैं, बड़े इस पे पंख पाए जाते हैं जो कि हमेशा फैली हुई अवस्था के अंदर पाए जाते हैं और पंखों के ऊपर भी सल्क का आवरण पाया जाता है। और इसके जो थोरैक्स भाग है इसके ऊपर ही हम देखेंगे कि तीन जोड़ी इस पे क्या पाए जाते हैं, लेग पाई जाती हैं।